Hello and welcome to cook with Premlata. आप सबका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं sambhar बना रही हूँ। तो देखिए किस तरह से बनाती हूँ, मैं कुकर में ही बना रही हूँ। तो lauki का sambhar है, तो इसमें मैंने तेल डाल दिया है। तो तेल अपने हिसाब से आप सब्ज़ी के हिसाब से रखिएगा। तो मैंने दो तीन चम्मच तेल डाला है, उसमें जीरा डाला है और आप चाहे तो सरसों भी, पचफोरन जो बोलते हैं ना, सब जीरा सरसों अजवाइन उजवाइन डाल के आप सब चीज़ डाल के कर सकते हैं। मैंने जीरा और अजवाइन डाला है, आप सरसों भी डाल सकते हैं। और उसमें करी पत्ता, प्याज सब डाल के अच्छी तरह से उसको मिक्स करना है। प्याज एकदम लाल होना चाहिए। जब अच्छी तरह से लाल हो जाएगा तो उसके बाद इसमें टमाटर का पेस्ट डालना है और अदरक लहसुन मिर्च का भी पेस्ट मैंने तैयार करके रखा हुआ था। तीखा अपने हिसाब से आप करिएगा, आपको कितना तीखा चाहिए उस हिसाब से करना है। और कुकर में ही मैं दाल भी डाल दूँगी। दाल वही दाल है जो रेगुलर बेस पे आप यूज़ करते हैं। दाल जो यूज़ घर के लिए खाना बनाने में जो दाल यूज़ होता है वही दाल आप डाल सकते हैं। आप जो भी दाल यूज़ करते हैं वही दाल आप करिए, उसमें कोई ख़ास प्रोसेस नहीं है कि यही दाल आपको यूज़ करना है। और नमक अपने टेस्ट के हिसाब से, जितना दाल है सब्जी है उस हिसाब से। तो टमाटर वमाटर सब अच्छी तरह से इसमें भून जाएगा और बस इस जैसे ही भून जाएगा इसमें नमक डाल देना है। और नमक भी है देखिए डाल दिया है मैंने, तो नमक अपने सब्जी के हिसाब से आप डालिए। फिर मसाला डालना है, तो मसाला मैं सब्जी मसाला ही डाल रही हूँ। और उसमें आप चाहे तो sambhar मसाला डाल सकते हैं। मैंने आधा चम्मच sambhar मसाला भी डाला है और हल्दी आधा चम्मच। बस इतना ही करके इसको थोड़ा सा मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा पानी डाल दूँगी ताकि मसाला नीचे तले पे लगे मत। और इसको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद जो मैंने lauki काट के रखा हुआ था उसको डाल देना है। lauki इसका मेरा आधा किलो से ज़्यादा है lauki, तो आप अपने हिसाब से sambhar में कितना यूज़ करना है, कम ज़्यादा वो कोई अपने हिसाब से रखिए, कोई ज़रूरी प्रोसेस नहीं है कि इतना ही चाहिए आपको। तो ये देखिए मैंने डाल दिया है। और इसके बाद जो दाल आप यूज़ करते हैं इसमें डालना है, वो दाल को पहले से ही मैंने धो के रख दिया है ताकि अच्छी तरह से वो फूल जाए। और इसमें डालने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देना है और इसको पानी डाल के ढक देना है और दो सीटी आने तक इसको पकाना है। और उसके बाद जब इसका पूरी तरह से गैस ख़त्म हो जाए, मतलब भाप निकल जाए, उसके बाद ही इसका ढक्कन खोलना है। तो इस तरह से इसको ये आसानी से पक जाएगा। बस धनिया से गार्निश करिए और अगर ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा तो आप उसमें थोड़ा पानी भी मिला सकते हैं बाद में। और ये देखिए बस इतना ही पानी डालूँगी, ज़्यादा पानी डालने से भी कुकर से बाहर आ जाएगा, इसलिए मैंने थोड़ा ही पानी डाला है और ये आसानी से ये पक जाएगा। और पकने के बाद देखिए इस तरह से ये देखिए पक चुका है और देखिए कितनी अच्छी तरह से ये गाढ़ा भी हो चुका है।
और बस इसमें अब धनिया से इसको गार्निश करना है। आप इसको किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। मैंने इसका sambhar बनाया था, इडली और चटनी भी बनाया है। तो नेक्स्ट में, में आएगा वीडियो में, क्योंकि बहुत लंबा हो जाएगा वीडियो बल्कि मैंने अलग से ही डाला है इसका। तो sambhar की रेसिपी खाली मैंने दिखाया है, तो आगे जाके इडली और चटनी का भी रेसिपी आप देख लीजिएगा। तो thanks for watching my video. इसी तरह से देखिए और आगे की वीडियो भी ज़रूर देखिएगा। Thanks for watching my video. Bye.